अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider TV. दोस्तों, किसी भी मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर कायम रखने के लिए इसकी पुलिस बहुत ही अहम किरदार अदा करती है। नॉर्मली किसी भी पुलिस डिपार्टमेंट में ऑर्डिनरी कार्स ही यूज़ की जाती हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया की सबसे लग्जरी और फास्ट police कार्स के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना countdown. Like and hyper sport. दोस्तों, अगर अबू धाबी पुलिस की बात की जाए तो इस डिपार्टमेंट के पास लाइकन हाइपर स्पोर्ट जैसी लग्जरी कार मौजूद है। इसे 2015 में अबू धाबी की गवर्नमेंट ने पुलिस पेट्रोलिंग के लिए इशू करवाया था। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसके इंटीरियर और एक्सटीरियर में बहुत सी मॉडिफिकेशंस भी की गई हैं जिससे ये और ज्यादा कूल लगती है। इस कार के अंदर 740 हॉर्स पावर का इंजन लगाया गया है जो कि बहुत ही पावरफुल होता है और इस इंजन की वजह से ये कार 400 किलोमीटर की स्पीड से चल सकती है। अबू धाबी में इस कार को पेट्रोलिंग पर्पस के लिए यूज किया जाता है। ये सच में कमाल है। टेस्ला मॉडल एस। दोस्तों, आजकल दुनिया के तमाम डेवलप कंट्रीज में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का ट्रेंड बहुत ही आम हो चुका है। अगर इलेक्ट्रिक कार्स की बात की जाए तो इनमें टेस्ला का नाम टॉप ऑफ द लिस्ट आता है। ये एक बहुत ही एडवांस इलेक्ट्रिक कार है, लेकिन ये इतनी महंगी है कि हर कोई इसे अफोर्ड नहीं कर सकता। लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि लॉस एंजलिस की पुलिस इस एक्सपेंसिव कार को पेट्रोलिंग के लिए इस्तेमाल करती है। 2019 में लॉस एंजलिस गवर्नमेंट ने अपने पुलिस डिपार्टमेंट के लिए टेस्ला कार्स इशू करवाई थी और, और उस वक्त से टेस्ला कार्स एलए पुलिस के लिए इस्तेमाल की जा रही हैं। इस कार की मैक्सिमम स्पीड 250 किलोमीटर पर आवर होती है और इसे एक दफा कंप्लीट चार्ज करने के बाद तकरीबन 600 किलोमीटर का फासला आसानी से तय किया जा सकता है। बहरहाल जो भी हो, ये कार रियली बहुत कूल है। मर्सिडीज AMG E43। दोस्तों, आप में से जिन लोगों को कार्स रखने का शौक है वो मर्सिडीज कार्स के बारे में जानते होंगे। ये दुनिया की सबसे महंगी और लग्जरी कार्स में से एक हैं। वैसे तो ये सिर्फ बड़े और अमीर लोगों के पास ही होती हैं, लेकिन क्या आप बिलीव करेंगे कि दुनिया में एक मुल्क ऐसा है जिसकी पुलिस को पेट्रोलिंग के लिए मर्सिडीज कार्स दी जाती हैं। सुनने में तो ये बात अजीब लगती है, लेकिन ये जो कार आप देख रहे हैं ये मर्सिडीज AMG है और इसे ऑस्ट्रेलियन पुलिस यूज करती है। इसे पहली दफा 2017 में विक्टोरियन पुलिस के लिए लॉन्च किया गया था, लेकिन अब ये पूरे ऑस्ट्रेलिया में पेट्रोलिंग के लिए यूज की जाती है। इस कार के अंदर तीन सौ पचानवे हॉर्स पावर का इंजन भी लगाया गया है जो कि इसे 230 किलोमीटर की स्पीड प्रोवाइड करता है। ये कार सच में कमाल की है। BMW i8। दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों ने BMW car जरूर देखी होंगी। ये दुनिया की सबसे लग्जरी और एक्सपेंसिव गाड़ियों में से एक है। लेकिन क्या आपको पता है कि जर्मनी में इस कार को किस पर्पस के लिए यूज किया जाता है? वेल, 2018 में जर्मनी की गवर्नमेंट ने अपने पुलिस डिपार्टमेंट के लिए BMW के i8 model को पुलिस के लिए मॉडिफाई करवाया था। इस कार को एसी सैनिटाइजर नामी कंपनी ने मॉडिफाई किया था और इसे एक कंप्लीटली न्यू लुक दे दी थी। इन्होंने ना सिर्फ इस कार के एक्सटीरियर को चेंज किया था बल्कि इसके इंटीरियर में भी बहुत सी तब्दीलियां की थी ताकि इस कार की परफॉर्मेंस को बेहतर बनाया जा सके। इस वक्त ये गाड़ी जर्मनी की पुलिस पेट्रोलिंग के लिए इस्तेमाल की जाती है और इसकी स्पीड 250 किलोमीटर से भी ज़्यादा है और इसके अंदर दुनिया के सबसे एडवांस फीचर भी मौजूद हैं। ये कार वाकई में मास्टरपीस है। पोर्श केमन जी टी फोर। दोस्तों वैसे तो दुनिया के हर मुल्क में पुलिस को पेट्रोलिंग और चेसिंग के लिए कार्स प्रोवाइड की जाती हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि इंग्लैंड की पुलिस के पास कौन सी कार मौजूद है? वेल ये जो कार आप देख रहे हैं इसका नाम पोर्श केमन है और इसे इंग्लैंड की पुलिस में यूज किया जाता है। वेल ये कार पेट्रोलिंग पर्पस के लिए तो नहीं यूज की जाती, लेकिन इसे यंग जनरेशन में रोड सेफ्टी अवेयरनेस से रिलेटेड इवेंट्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस कार को पहली दफा इंग्लैंड की एक स्टेट नॉरफॉक में मौजूद एक ऑर्गेनाइजेशन ने वहां की पुलिस को गिफ्ट किया था और उस वक्त से ये पुलिस डिपार्टमेंट में ही यूज हो रही है। बहरहाल जो भी हो, ये कार सच में लाजवाब है। शेवी ताहो पीपीवी। दोस्तों ये जो एडवांस कार आप देख रहे हैं इसे शेवरलेट कंपनी ने डिजाइन किया है। वैसे तो शेवरलेट जो भी कार लॉन्च कर दी है इसे दुनिया का कोई भी शख्स इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन शेवी ताहो एक ऐसा मॉडल है जिसे सिर्फ और सिर्फ अमेरिका की पुलिस के के नाइन यूनिट के लिए डिजाइन किया गया है। के नाइन यूनिट का काम बड़े बड़े क्रिमिनल्स, ड्रग्स और डेड बॉडीज को सर्च करना होता है। इस यूनिट को सिर्फ स्पेशल ओकेजन्स पर बुलाया जाता है और वो अपने मिशन को कंप्लीट करने के लिए इसी कार का इस्तेमाल करते हैं। इस कार के अंदर बहुत ही एडवांस फीचर मौजूद होते हैं। मिसाल के तौर पर इस कार में स्निफ डॉग्स के लिए स्पेशल प्लेस बनाई गई है जिन्हें ड्रग्स और डेड बॉडीज वगैरह ढूंढने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसमें नाइट विजन कैमरा और हीट सेंसर्स भी मौजूद हैं जिनकी मदद से रात के वक्त भी क्रिमिनल्स को इजीली पकड़ा जा सकता है। ये कार बहुत ही हाई स्पीड होती है और इसे ऑफ रोड भी चलाया जा सकता है। इसके अलावा इस कार का सबसे स्पेशल फीचर ये है कि इसमें automatic brake and parking system मौजूद है। इसका मतलब ये है कि अगर पुलिस किसी क्रिमिनल को चेस कर रही हो तो इन्हें कार से उतरने के लिए ना तो हैंड ब्रेक लगाने की जरूरत पड़ती है और ना ही पार्किंग। ड्राइवर को सिर्फ ब्रेक लगाकर गाड़ी से उतरना होता है और ये कार ऑटोमेटिकली हैंड ब्रेक और पार्किंग कर लेती है। ये व्हीकल वाकई ही में कमाल की है। बुगाटी वेरॉन। दोस्तों आप में से बहुत से लोगों ने बुगाटी कार का नाम जरूर सुना होगा। ये एक बहुत ही एडवांस और लग्जरी स्पोर्ट कार है, लेकिन क्या आपको पता है कि स्पोर्ट्स कार को दुबई में किस पर्पस के लिए यूज किया जाता है? वेल 2018 में दुबई की हुकूमत ने अपनी पुलिस कार्स को दुनिया की तमाम पुलिस कार्स में डिफरेंट और अट्रैक्टिव बनाने के लिए बुगाटी वेरॉन को सेलेक्ट किया था। ये कार दुनिया की तमाम पुलिस कार्स में से सबसे फास्ट है। इस कार की मैक्सिमम स्पीड 450 किलोमीटर से भी ज्यादा है। इसके अलावा इसका एक्सटीरियर भी इतना खूबसूरत बनाया गया है कि इसे देखकर ही मजा आ जाता है। वैसे दुबई की हुकूमत ने तो ये कार टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए बनवाई है, लेकिन बहरहाल जो भी हो ये गाड़ी वाकई ही में देखने लायक है।
निसान GTR। दोस्तों ये जो लग्जरी कार आप देख रहे हैं इसका नाम निसान GTR है। इस वक्त ये कार जापान की प्रोविंस टोचिगी की पुलिस इस्तेमाल कर रही है। असल में ये कार टोचिगी पुलिस को 2016 में वहां के रहने वाले एक लोकल रेजिडेंट ने गिफ्ट की थी। इसके बाद लोकल पुलिस ने इसमें मॉडिफिकेशन करवाई, जिसमें कार के अंदर एडिशनल इमरजेंसी लाइट्स लगाई गई और इसके साथ साथ सायरन और लाउड स्पीकर भी ऐड किया गया। इस कार में 565 हॉर्स पावर का इंजन लगाया गया है, जो कि इसे हाई स्पीड प्रोवाइड करता है। वेल इस कार को पेट्रोलिंग के लिए तो इस्तेमाल नहीं किया जाता, लेकिन टोचिगी में मुख्तलिफ ट्रैफिक इवेंट्स पर इसे ट्रैफिक अवेयरनेस देने के लिए यूज किया जाता है। डोज चैलेंजर SRT। दोस्तों वैसे तो दुनिया के हर मुल्क की पुलिस के पास चेसिंग और पेट्रोलिंग के लिए अच्छी कार्स मौजूद होती हैं, लेकिन क्या आपने कभी किसी पुलिस ऑफिसर को कूल स्पोर्ट कार पर पेट्रोलिंग करते हुए देखा है? ये जो स्पोर्ट्स कार आप देख रहे हैं इसका नाम डोज चैलेंजर है और इसे फ्लोरिडा की पुलिस यूज करती है। इन्होंने इस कार में काफी मॉडिफिकेशंस करवाई हैं, जिनमें एक्सटीरियर के साथ साथ पुलिस लाइट, सायरन और रेडियो सिस्टम भी शामिल है। मजे की बात यह है कि इस कार की एक नहीं बल्कि दो कीज होती हैं, जिनमें एक ब्लैक कलर की होती है जबकि दूसरी रेड कलर की होती है। वेल अगर इस कार को रेड की से स्टार्ट किया जाए तो ये 700 हॉर्स पावर पर स्टार्ट होती है, जो कि बहुत ही फास्ट रन करती है। जबकि अगर इसे ब्लैक की से स्टार्ट किया जाए तो, तो इसका इंजन 500 हॉर्स पावर की ताकत जनरेट करता है। एंड ये जो भी हो, जब किसी कंट्री की पुलिस के पास इतनी एडवांस कार मौजूद होगी तो मुजरिम के भागने का सवाल ही पैदा नहीं होता। लैम्बोर्गिनी हुराकन। दोस्तों लैम्बोर्गिनी कार का शुमार दुनिया की सबसे लग्जरी और कॉस्टली कार्स में होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये लग्जरी कार दुनिया के किस मुल्क की पुलिस में इस्तेमाल होती है? वेल 2015 में इटली की गवर्नमेंट ने अपनी पुलिस के लिए दो लैम्बोर्गिनी कार्स इशू करवाई थी। इनमें से एक कार इटली के शहर रोम जबकि दूसरी बेलोंगा की पुलिस के अंडर है। वेल इटली की पुलिस ने इन कार्स को न सिर्फ मुख्तलिफ हाईवे ऑपरेशंस के लिए यूज किया है, बल्कि मेडिकल डिपार्टमेंट में भी ह्यूमन ऑर्गन्स को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करने के लिए इस कार का ही इस्तेमाल किया जाता है। ये रियली अनबिलीवेबल है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी Haider TV पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।